Hey, so hello everyone, this is Aakash Kandoi and I hope everyone of you is doing absolutely amazing. तो इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूं कि why do that only 10-15% people pass in CA, या फिर मैं ऐसा पुट इन करूं कि क्यों वो 85-90 लोग क्लियर नहीं कर पाते। क्योंकि आप ऐसा विजुअलाइज करोगे तो ऐसा है कैसे 10 लोग मेहनत कर रहे हैं, नहीं, मेहनत तो 10 से ज्यादा लोग कर रहे हैं ना, लेकिन पास और 10 लोग ही क्यों कर पाते हैं। तो इस वीडियो के अंदर आपको बहुत सारे यूजफुल मैसेजेस और इन्फॉर्मेशन दूंगा, जिसकी वजह से क्या पता this video can be a game changer for you for your exams, है ना। तो वीडियो को प्लीज लास्ट तक देखना, उसके अलावा सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो पसंद आए लाइक जरूर करना। उसके अलावा CA final FR को लेकर मैं काफी सारी चीजें अपडेट्स करता हूं मेरे Telegram पे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर ज्वाइन करो, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, वो ऐसा 10-15 लोग क्या, 10-15 लोग क्या कर रहे हैं जिसकी वजह से वो क्लियर कर जाते हैं। The rule is very simple. अगर आप कभी भी साइकोलॉजी स्टडी करोगे ना, तो एक स्टूडेंट सबसे ज्यादा मोटिवेटेड कब रहता है? When is about to start his preparation. तो स्टार्ट करने के ना एक महीना वो रहेगा बड़ा मोटिवेटेड, और एग्जाम के एक महीने पहले, क्योंकि वो तो डर के मारे मोटिवेशन आ ही जाता है बाय डिफॉल्ट। तो ये जो 2 महीना है वो बड़ा मोटिवेटेड रहता है। तो फॉर एग्जाम्पल एक स्टूडेंट दस एक साल की पढ़ाई करता है, 12 महीने की पढ़ाई, तो first month he was motivated, last month he was motivated. It is about during the बीच का 10 मंथ्स, ये जो 10 महीना जिसका पढ़ाई चालू है बंद है, चालू है बंद है, कभी पढ़ रहा है कभी नहीं पढ़ रहा है, जो 10 महीना का चालू बंद रहता है ना, वो सबसे बड़ा तकलीफ होता है, ठीक है। तो आपको मैं एक सिंपल सा रूल बताता हूं। अगर मैं आपसे कहूं कि एक पानी की बूंद पहाड़ में छेद कर सकती है, तो आप बोलोगे सर आपका माथा खराब हो गया है। अब आप कभी भी ना वाटरफॉल को विजुअलाइज करना, जहां से वाटरफॉल गुजरता है ना पहाड़ से, वहां एक डेंट पड़ जाता है पहाड़ के अंदर। ऐसा क्यों होता है? कंसिस्टेंट एफर्ट। वो वाटरफॉल वहां से कंसिस्टेंटली गुजरता है, 1 साल 2 साल 3 साल, ऑटोमेटिकली पहाड़ में भी वो छेद कर सकता है। पानी की बूंद पहाड़ में छेद कर सकती है भाई। वाई? कंसिस्टेंट एफर्ट, यही कीवर्ड है, कंसिस्टेंट हार्डवर्क, है ना। जो एक महीना स्टार्टिंग का एक महीना हार्डवर्क करता है वो नहीं, जो लास्ट का एक महीना हार्डवर्क करता है वो नहीं, जो बीच का पीरियड में भी हार्डवर्क कंसिस्टेंटली करता हुआ चलता है वो क्लियर करता है। अब आप इस पे काउंटर पता है क्या करोगे, सर आपको नहीं पता, हमारे लाइफ में ना ऐसा कुछ ऑब्स्ट्रक्शन आ गया था, हम नहीं पढ़ पाए, हमारे लाइफ की सिचुएशन बड़ी डिफिकल्ट है। मैं बताऊं, सब के स्टडी जर्नी में कुछ ना कुछ ऑब्स्ट्रक्शन आता ही है किसी ना किसी तरीके से। जैसे फॉर एग्जांपल मेरे टाइम पे मेरे, अ, CA final के अटेम्प्ट के 1.5 मंथ 2 मंथ्स पहले मेरे रियल ब्रदर की शादी थी, सगे भाई की शादी, है ना। तो अब मैं बोल सकता हूं नहीं नहीं मैं तो अटेम्प्ट डिले कर रहा हूं, है ना, मैं तो शादी एंजॉय करना है। ऐसा कोई बोलेगा सर मैं बीमार पड़ गया था, मेरा 5 महीने पहले हाथ फ्रैक्चर हो गया था, ठीक है। तो मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूं कि मैंने बहुत कुछ कर लिया, मैं बता रहा हूं कि सबके लाइफ में अलग तरीके से आ रहा है, है ना। तो फिर भी जो इंसान चलते रहता है, चलते रहता है, चलते रहता है, ऑब्स्ट्रक्शन आने के बावजूद ही विल क्लियर. ये बात हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। ऐसा होता है सर प्लान किया अचीव नहीं हो रहा है, भाई किसी का अचीव नहीं होता है। एक CA final स्टूडेंट बता दो जो बोलते हैं कि मैंने एक साल पूरी प्लानिंग की और ए टू जेड 100% अचीव हुआ, किसी का नहीं होता है। हाँ, प्लानिंग करना इंपॉर्टेंट है, लेकिन ऑफकोर्स प्लान जब अचीव ना हो तो डीमोटिवेट नहीं होना चाहिए, प्लान रिवाइज करना चाहिए, राइट। तो है ना, एक बात आपको बताता हूं, किसी का भी एकदम वो होता है ना हंड्रेड परसेंट, 100% परफेक्शन से पढ़ाई नहीं होता है। किसी का भी लाइफ एकदम सॉर्टेड नहीं है जो बोले कि भाई मेरे लाइफ में टेंशन नहीं मैं पढ़ता चलूं। It is about studying during those obstruction वाला फेज। मोटिवेशन नहीं आ रहा है, still you keep going it. Plan achieve नहीं हो रहा है, स्टिल यू कीप गोइंग। बहुत सारा सिलेबस बाकी है, स्टिल यू कीप वर्किंग हार्ड।
ये जो स्टूडेंट में कैपेबिलिटी है ना, कंसिस्टेंट हार्डवर्क, वो करता है क्लियर। तो आपको हमेशा ध्यान रखना है, it is not about talent, it is not about phases में hard work, it is about consistent hard work. अभी से लेकर जो एग्जाम तक डेली मेहनत करेगा, मुझे पता है एक चल 10 दिन में एक दिन होएगा, नहीं होती है मेहनत, है ना। आप बोलोगे नहीं लेकिन मेरी है ना हफ्ते में 4 दिन मेहनत नहीं हो रही है, मैं सर प्लान करता हूँ बिल्कुल भी अचीव नहीं कर पा रहा हूँ, ये नहीं होना चाहिए, है ना। तो please set realistic targets. And मैं बताऊँ टारगेट वगैरह सबको पता है क्या करना है, कितना बाकी सबको पता है कैसे करना है, but it is about those consistent effort. आप मारोगे, मैं गारंटी दे रहा हूं आपको, कंसिस्टेंटली हार्डवर्क करोगे ना, जितना आपका स्टडी लेवल उतना समय आप फेल हो ही नहीं सकते, चाहकर भी नहीं हो सकते। तो वो जो 10% लोग हैं ना, वो पता है क्या करते हैं, वो कंसिस्टेंट हार्डवर्क करते हैं, है ना। हार्डवर्क सब लोग करते हैं, बट कंसिस्टेंट हार्डवर्क में फर्क है, ठीक है। I hope you realise the difference between these things and I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। पसंद आए तो लाइक जरूर करना, उसके अलावा कमेंट में बताना कि क्या आप हार्डवर्क करने को रेडी हो क्या, है ना। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखा है, कमेंट जरूर करके जाना कि आप करोगे कि नहीं करोगे कंसिस्टेंट हार्डवर्क। आज प्रॉमिस ही कर लो अपने आप से, ठीक है। तो अगर ये वीडियो यूजफुल लगा बताना जरूर। उसके अलावा अगर आपको CA final FR को लेकर कुछ भी लेक्चर्स वगैरह चाहिए तो they are available on bbvirtuals.com। तो मेरे लेक्चर्स वहाँ एक्सक्लूसिवली अवेलेबल है, आप जाके वहां से बाय कर सकते हो। उसके अलावा take care, will keep making such useful videos for you. Thank you so much everyone, bye bye everyone, take care, see you all, bye.